एक कहानी एक नसीहत।
पेशे से डॉक्टर राघव दिल्ली के रहने वाले हैं। एक शाम राघव ने गुरुग्राम जाने के लिए दो सौ पाँच रुपए में कैब बुक की। राइड खत्म होने पर ड्राइवर ने उनसे तीन सौ अठारह रुपए का भुगतान करने को कहा। राघव ने पूछा कि मैंने तो कम पैसों में कैब बुक की थी, अब आप ज्यादा क्यों बता रहे हैं? इस पर ड्राइवर ने कहा कि सर, फाइनल फेयर इतना ही दिखा रहा है और उन्हें कस्टमर केयर पर कांटेक्ट करने की बात कही। राघव ने ड्राइवर की बात मानते हुए कैब सर्विस के कस्टमर केयर से कांटेक्ट करने की सोची। राघव ने Google पर सर्च करके फोन लगा दिया। कॉल उठाने वाले व्यक्ति ने खुद को राकेश मिश्रा नाम का कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव बताया। हालांकि ये नंबर फर्जी था। राघव ने अपनी कंडीशन समझाई और पैसे लौटाने को कहा। मिश्रा ने उसे एक रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन डाउनलोड करने और अपना ई वॉलेट खोलने का निर्देश दिया। फिर उन्होंने राघव से वॉलेट फील्ड में अपने फोन नंबर के पहले छह अंक टाइप करके रिफंड अमाउंट टाइप करने को कहा। उसने कहा कि ये एक वेरिफिकेशन प्रोसेस है। बिना कोई शक करे राघव वो सब करते गए जो मिश्रा ने बताया। यहाँ तक कि मिश्रा को उन्होंने अपना ओ टी पी भी दे दिया। इसके बाद स्कैमर ने उनके नाम पर चार ट्रांजैक्शन की और डॉक्टर को चार लाख नौ हजार रुपए का नुकसान हुआ। बाद में डॉक्टर ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज कर लिया। अधिकारियों को संदेह है कि ठगों ने राघव जैसे बेखबर पीड़ितों को लुभाने के लिए नकली customer care number online post किया, जो वास्तविक कैब कंपनी की ग्राहक सेवा हेल्पलाइन की खोज कर रहे थे। तो अगर आप भी राघव की तरह fraud का शिकार नहीं होना चाहते तो ध्यान रखिए कि सिर्फ भरोसेमंद सोर्सेज से ही ऐप डाउनलोड करें। ऐप स्टोर या Google प्ले स्टोर से सिर्फ काम के ऐप्स ही डाउनलोड करें। ठग आपसे रिमोट एक्सेस डाउनलोड कराकर ऑनलाइन तरीके से पूरे मोबाइल को रिमोट पर ले लेते हैं और फिर आपसे अपना ऐप ओपन करवाते हैं। जैसे ही आप ऐप को ओपन करते हैं तो खुद का नंबर डालकर आपके खाते में जमा पैसा दूसरे के खाते में ट्रांसफर करते हैं। इसके लिए आपके पास ओ टी पी आता है तो वो भी रिमोट सेंसिंग की मदद से उन्हें दिखाई देता है। इससे बचने के लिए सिर्फ ट्रस्टेड सोर्सेज से ही ऐप डाउनलोड करें। Google पर नंबर सर्च करने से बचें। पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि आप सिर्फ कंपनी की ऐप पर ही कस्टमर केयर का नंबर सर्च करें। अगर Google पर नंबर ढूंढें तो कॉलर से बात करते वक्त सावधानी बरतें। कभी भी अपनी इन्फॉर्मेशन दूसरों से साझा ना करें। मोबाइल पर आया ओ टी पी या बैंकिंग डिटेल्स देने से बचें। और हाँ, सिर्फ सतर्कता ही आपको ठगी से बचा सकती है। तभी तो Money nine कहता है, जागते रहो।
एक कहानी एक नसीहत।